Vaid kumar ke gharelu nuskhe channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही अच्छा नुस्खा जिसके इस्तेमाल से आप अपनी आंखों की रोशनी बढ़ा सकते हैं और यदि आपकी आंखों पर मोटे-मोटे लेंस के चश्मे लगे हैं वो भी आप इसको बहुत ही कम दिनों में इस नुस्खे को आजमा कर, नुस्खे को इस्तेमाल करके आप उसको उससे भी बच सकते हैं, चश्मा भी आपका छूट जाएगा। दोस्तों, आंखें हमारे शरीर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग होती हैं। आंखों की रोशनी में थोड़ी सी भी कमी आने पर बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। चाहे तो कम दिखना, नज़दीक का, नज़दीक की रोशनी कम हो जाए या तो दूर की, दोनों के तरीके से ही हमारी आंखों के ऊपर बहुत तनाव पड़ता है। सिर में दर्द रहना, वोमिटिंग आना और कई तरह की और प्रॉब्लम हो सकती हैं। दोस्तों, बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है यदि आंखों की रोशनी कम हो जाए। दोस्तों, इसकी मुख्य वजह कई हो सकती हैं। कई बार काफ़ी सीरियस प्रॉब्लम की वजह से भी आंखों का तौर कम हो जाता है, जैसे आंखों में मोतियाबिंद का आना, आंखों की मांसपेशियां बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाना, कई और कारण भी हो सकते हैं इसके। दोस्तों, सामान्य तौर पर आंखों की कम रोशनी का इलाज यूँ तो मार्केट में डॉक्टर्स के पास इसका अवेलेबल है, लेकिन कई बार हमारे जो घरेलू नुस्खे हैं वो दवाओं से भी ज़्यादा, एलोपैथिक दवाओं से भी ज़्यादा काम करते हैं। दोस्तों, ऐसा ही आज एक घरेलू और आयुर्वेदिक नुस्खा हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसके इस्तेमाल से आप इसकी आंखों की तमाम समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं, आंखों की रोशनी तेज कर सकते हैं और चश्मे से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए हमें चाहिए एक तो बादाम चाहिए और हमें चाहिए मिश्री, कुंजा मिश्री चाहिए, बड़ी वाली मिश्री लें इसके लिए, और एक चाहिए सौंफ, बड़ी वाली सौंफ, जो कच्ची होती है ग्रीन वाली सौंफ वो ना लें, बड़ी वाली सौंफ लें। सौंफ को लें और इसको बिल्कुल अच्छे से साफ कर लें, ठीक है, और उसको बारीक कूट कर, इन तीनों को बारीक कूट कर छान कर बारीक चूर्ण बना लें और इनको तीनों को बराबर मात्रा में लेना है। बादाम और ये है सौंफ और यह है कुंजा मिश्री। इन तीनों को बराबर मात्रा में लेना है। यदि आप इसमें 100 ग्राम की मात्रा लेते हैं तो इसमें 5 ग्राम की मात्रा आप इसमें दखनी मिर्च की मिलाएंगे, ठीक है। दखनी मिर्च क्या होती है? दखनी मिर्च बिल्कुल काली मिर्च की तरह होती है, लेकिन वो सफ़ेद होती है। सफ़ेद मिर्च भी उसको बोलते हैं। ये भी राशन की स्टोर पर, राशन की दुकान पर, किसी पर भी आसानी से उपलब्ध है, इसको आप ले सकते हैं। दोस्तों, ये चार चीज़ें हैं जो आंखों की रोशनी को वापस लाकर आपके चश्मे को छुड़ा सकती हैं। दोस्तों, इन सबको, और यदि आपको 50-50 ग्राम लेनी है ये तीनों चीज़ें, तो इसका दखनी मिर्च का यानी सफ़ेद मिर्च का आप आधा चम्मच ले सकते हैं। इतना इसको मिलाना है। थोड़ा तीखा होता है ये, और आंखों के लिए ये भी बहुत बेस्ट है। दोस्तों, सौंफ न्यूट्रिएंट्स और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, जो स्पेशली कैटरेक्ट के प्रोग्रेशन को बहुत स्लो कर देती है, ना के बराबर उसको रोक देती है। दोस्तों, आंखों के लिए सौंफ का लंबे समय से इस्तेमाल होता चला आ रहा है। दोस्तों, सौंफ बहुत अच्छी आंख के लिए। दूसरी तरफ यदि हम बादाम की बात करें तो बादाम भी ओवरऑल हमारे कंप्लीट बॉडी की हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो दखनी मिर्च है ये भी आंखों की रोशनी के लिए बहुत फायदेमंद है। तो तीनों चीज़ें, और ये जो हमने मिश्री मिलाई है इसमें, ये टेस्ट के लिए है, चीनी ना मिलाएं इसमें, आप मिश्री का इस्तेमाल करें। दोस्तों, अब इसको पाउडर बनाकर आप किसी कांच की बोतल में भरकर रख लें और 40 दिन तक आप इसमें से, इस पाउडर में से एक चम्मच लें और गाय के दूध के साथ या भैंस के दूध के साथ आप इसको रात को सोते समय लें। एक चम्मच आपको सेवन करना है। और यदि ये खुराक, ये सेवन इसका बच्चों को कराना है तो इसकी मात्रा आधी कर दें, आधा चम्मच लें, सिर्फ इतना। उनको जो दूध वो पी सकते हैं, 50 ग्राम 100 ग्राम, उसके ऊपर उसको मिश्री मिला हुआ दूध पिला दें, ठीक है। इसके, इस उपाय के इस्तेमाल से आपकी जो आंखों की रोशनी है वो 100% ठीक हो जाएगी। और यदि आपको ज़्यादा दिन की ज़रूरत पड़े इसको इस्तेमाल करने की, तो ज़्यादा दिन तक भी इसको कर सकते हैं, क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट बिल्कुल नहीं है। जितनी भी इसमें चीज़ें हैं वो सब नेचुरल हैं और आयुर्वेदिक हैं। इसके साथ साथ आप थोड़ी सी एहतियात बरतें अपनी लाइफ स्टाइल में, जैसे टीवी या कंप्यूटर के स्क्रीन के सामने ज़्यादा नज़दीक से ना बैठें, थोड़ा सा दूर हट के बैठें और बीच बीच में पलकों को झपकाते रहें। ब्राइटनेस टीवी की या फिर कंप्यूटर की स्क्रीन की कम कर दें। डिम या धीमी रोशनी में बिल्कुल ना पढ़ें, इससे आंखों को, आंखों के ऊपर वो पड़ता है, स्टेन पड़ता है इसके वजह से। दोस्तों, काम के दौरान हर 20 मिनट के दौरान, हर 20 मिनट के बाद अपनी आंखों को थोड़ा सा रेस्ट दें। दोस्तों, धूप में निकलें तो सन ग्लासेस का इस्तेमाल करें और सेब का मुरब्बा, पपीता, इनका सेवन नियमित रूप से करते रहें। गाजर है वो भी आंखों के लिए बहुत अच्छी होती है। गाजर का भी सेवन आप सलाद के रूप में करते रहें, हलवा बनाकर खाएं या सब्जी बनाकर खाएं, किसी भी तरह। आजकल मार्केट में गाजर बहुत ज़्यादा उपलब्ध है और इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं नियमित रूप से। दोस्तों, ये थे आंखों की रोशनी को वापस लाने के बेहतरीन उपाय। दोस्तों, आप इनको इस्तेमाल करें और अपनी आंखों की रोशनी वापस पाएं और चश्मों से हमेशा के लिए छुटकारा पा लें। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा यह वीडियो, हमारा यह उपाय आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपाय के साथ। Till then, bye bye and take care.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.